दोस्तों, क्या आप भी किराना दुकान खोलना चाहते हैं या किराना दुकान ओपन करके रखे हैं तो आपको इस वीडियो को देखना चाहिए क्योंकि आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी किराना स्टॉक में क्यों घाटा हो जाता है, क्यों आपकी दुकान जो है नहीं चलती। इन प्रॉब्लम को समझो, इनको अगर आपने सही कर लिया तो आप इसमें जीत जाएंगे, आगे बढ़ पाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं और जानते हैं ऐसी कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स और समस्याएं हैं जो अक्सर शुरू होती हैं किराना दुकान में। जब भी हम किराना दुकान ओपन करने के लिए सोचते हैं तो हम ये नहीं देखते कि भाई हमारे पास कितना पैसा है, कितना फंड हमारे पास है, और ना हम कुछ प्लानिंग करते हैं। बस जाके दुकान में पहुंच जाते हैं होलसेल की, वहाँ से प्रोडक्ट ख़रीद के ले आते हैं, सामान ख़रीद के ले आते हैं। ये नहीं देखते कि हमें हमारे पास फंड कितना है, हमने स्कीम्स क्या बनाई हैं, कैसे हम दुकान को चलाएंगे, उसकी रणनीति कुछ आपको बनानी चाहिए, आप किस तरह से दुकान को मैनेज करेंगे, चलाएंगे, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यार सबसे पहले आप जब स्टोर kirana shop स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप इन चीज़ों को करो जो मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए, सबसे पहले नंबर पे जब भी आप प्लान करें किराना दुकान ओपन करने का, शॉप ओपन करने का, तो आप क्या करें कि आप पहले पूरे मार्केट में, आप अगर किसी गांव में खोल रहे हैं या किसी शहर में या किसी कस्बे में कहीं भी ओपन कर रहे हैं, तो ओपन करने से पहले आप कम से कम 20 kirana shop विजिट करो। 20 नहीं तो 10, 10 किराना दुकान जाओ, वहाँ हर एक दुकान की में जाके, हर एक दुकान में जाके 10-5 मिनट वहाँ पे बैठो, उनसे बातें करो, वहाँ पे ऑब्ज़र्व करो। मेरे ख्याल से तो आप एक घंटा वहाँ पे बैठो, हर एक दुकान पे एक घंटा बैठो, ऑब्ज़र्व करो कि जो सामने वाला किराना दुकान वाला है वो किस तरह से काम कर रहा है। और सक्सेसफुल दुकान में जाना है, ऐसी दुकान में नहीं कि कुछ भी कहीं भी चले गए, है ना। सक्सेसफुल दुकान जो है अच्छे चल रही हैं, उनके पास पहुंचो, उनका काम देखो, ऑब्जर्व करो कि कैसे वो वर्क कर रहे हैं, किस तरह से कस्टमर को मेंटेन कर रहे हैं, सामान कैसे वो निकाल रहे हैं, किस तरह से दुकान को जमाया है। अगर आपने 10 दुकान विजिट कर लिए ना, हर एक एक घंटे वहाँ बैठ के टाइम बिताया, गारंटी देता हूँ 50% तो आपको वैसे ही समझ में आ जाएगा कि भाई मुझे किराना दुकान कैसे चलानी है, किस तरह से, है ना। तो बेचने का एक्सपीरियंस, दुकान को जमाने का एक्सपीरियंस, सब कुछ आपको मिलेगा। आप विजिट करें हर एक kirana shop में, अलग-अलग जगह पे, है ना। तो इससे ना आपको कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत सारी चीज़। पहली चीज़ तो आपका ये लर्निंग पहली हो गई। दूसरा पॉइंट यहाँ पे क्या करना है, अब आपने चलो फाइनल कर लिया कि मेरे को अब शुरू करना है, आप अपनी एक जगह सेलेक्ट करें, दुकान सेलेक्ट करें, उसको इंटीरियर कुछ इस तरह से बनाएं कि कस्टमर वहाँ पे अंदर आए, समझे, जाने, देखे। तो उसको ये है कि कस्टमर जब आता है अंदर ना, तो उसको ऐसा फील ना हो कि यार मैं कोई ऐसी दुकान में आ गया हूँ। तो उसको ऐसा लगे कस्टमर को हाँ यार वाकई में ये दुकान बहुत अच्छी है जहाँ पे मैं आया हुआ हूँ, यहाँ पे मुझे वैल्यूएबल चीज़ मिलेंगी। तो ऐसा अपने शॉप का इंटीरियर लुक और प्रोडक्ट को जो अरेंजमेंट करने का है वो सब सिस्टम बनाएं, ठीक है। इसके बाद कस्टमर आपके पास जुड़ेगा जब आप दुकान खोल लेंगे, है ना। किराना होलसेलर जब आप दुकान खोल लेंगे तो आपको भाई सामान भी लाना पड़ेगा। तो आपको ऐसी होलसेलर दुकान चुनना है जहाँ पे आपको अच्छा मार्जिन मिले, वो इंसान अच्छा हो, ख़राब प्रोडक्ट ना बेचता हो, अच्छा मार्जिन मिल जाए और सही तरीके से प्रोडक्ट आपको डिलीवर हो, ऐसी दुकान चूज़ कर लें। और फिर जब आप दस पंद्रह दुकान अलग अलग सेलेक्ट करके रखें भाई कि मेरे को इस इस दुकान से होलसेल में सामान लेके आना है, तो आप जब दस पंद्रह ऐसी दुकान रखेंगे तो आपको इसमें क्या होगा, फ़ायदा होगा। यानी कि आप भैया इसमें, आपको इसमें क्या होगा कि भाई जब कभी आप पता लगाते रहेंगे कि भाई उस दुकान में क्या रेट चल रहा है इस प्रोडक्ट का, उस दुकान में क्या रेट चल रहा है, तो इस तरह से ना सही आपको जो है प्रोडक्ट मिलते रहेंगे। कई जगह पे थोड़ा बहुत मार्जिन का डिफरेंस हो जाता है, तो ये आपका सही बन जाएगा। इस चीज़ का भी ख्याल रखें कि किराना जो होलसेलर हैं वो सही चूज़ करें। फिर किराना दुकान ओपन करने के बाद कई लोग क्या करते हैं, एकदम से खूब सारा आइटम ले आते हैं, ऐसे ऐसे आइटम जो बिकते ही नहीं, जो ख़राब हो जाते हैं और जिनकी ज़्यादा वैल्यू नहीं होती, ज़्यादा बिकते नहीं हैं वो, है ना। कई सीजनल आइटम भी होते हैं। तो आपको ये भी देखना है कि मेरे को अपनी दुकान में ऐसे प्रोडक्ट लाना है जो स्टार्टिंग में कि कम कम प्रोडक्ट लाएँ और ऐसे प्रोडक्ट लाएँ जो ज़्यादा बिक रहे हों, है ना, रनिंग आइटम। आप एक दस पंद्रह दिन आप दुकान चलाएंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा कि कौन सा प्रोडक्ट ज़्यादा बिक रहा है, कौन सा प्रोडक्ट कम बिक रहा है, है ना। तो उस हिसाब से फिर आपको अपनी लिस्टिंग कर लेनी है। हालांकि अब देखो आज की डेट में किराना पे बहुत सारे आइटम ऐसे हो गए हैं जो रख रहे हैं लोग, वो सब चल रहे हैं, बिक रहे हैं, तो कोई ऐसा फाउंडेशन नहीं है। पर ऐसे प्रोडक्ट को ज़्यादा रखें जो ज़्यादा बिकते हैं, ज़्यादा मार्जिन वाले हैं, और ऐसे प्रोडक्ट को कम रखें जो कम बिकते हैं, उनकी क्वान्टिटी कम रखें। रखें ज़रूर अपने प्रोडक्ट शॉप में, लेकिन क्वान्टिटी कम रखें, इस चीज़ का विशेष ध्यान दें। फिर इसके बाद जब आप kirana shop खोलें तो उधारी से बचें। उधारी से यानी देखो आपको ऐसे लोगों को उधार नहीं देना भाई जहाँ से पैसा रिटर्न नहीं आएगा। उधारी ऐसे लोग को दो जो आपके आसपास हैं, जिनको आप जानते हैं, जो सरकारी नौकरी वाले हैं, है ना। तो ऐसे लोग क्या है, पैसा दे देते हैं। जो कुछ नहीं करते, जिनके घर में आय की स्रोत नहीं है, वो कैसे पैसा रिटर्न करेंगे, तो उधारी उनको नहीं देना। एक लिमिट बनाए कि भाई मेरे को पाँच सौ तक उधारी देना है, उसके बाद जब आप पाँच सौ जमा करेंगे तब नेक्स्ट उधारी मिलेगी, तो ऐसे भी लिमिट बना सकते हैं। बाकी गवर्नमेंट जॉब वाले जो हैं, जिनको जानते हैं भाई कि ये आदमी पैसा दे देगा, उसको आप उधार दे सकते हैं, क्योंकि मंथली सैलरी उनकी आती है महीने में, तो वो महीने में ही पैसा देंगे। तो इस चीज़ का भी विशेष ध्यान दें, उधारी वाला सिस्टम, ठीक है। फिर इसके बाद आपको और क्या है भाई, फिर इसके बाद एक्सपायरी डेट वाले कई प्रोडक्ट होते हैं आपकी दुकान में जो एक्सपायर होने वाले होते हैं, मतलब दो चार महीने बचे होते हैं, उन प्रोडक्ट को डिस्काउंट में आप जल्दी से जल्दी निकालने की कोशिश करें। ऐसा ना करें कि वो बिक नहीं रहा तो बेचे ही नहीं, भाई उसको जल्दी निकालना है, भले थोड़ा बहुत घाटा लग जाए, क्योंकि वो तो ख़राब हो जाएगा एक टाइम पे आके, तो पूरा ही घाटा लग जाएगा। तो कम रेट में बेच दें, डिस्काउंट में बेच दें, है ना, डिस्काउंट में गिफ्ट के रूप में दे दें, तो ऐसा भी चल सकता है। तो ये चीज़ें आप कर सकते हैं जो मैंने पांच चीज़ें बताई। ऐसी ही टिप्स हम अपने चैनल पे देते रहते हैं। मेरे ख्याल से आपको इसमें काफ़ी कुछ समझ में आ गया होगा। तो ये पांच चीज़ें अपनाएं जब भी आप स्टोर ओपन करें या रन कर रहे हैं, तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। ऐसी टिप्स हम लाते रहते हैं अपने चैनल पे। तो चैनल को करिएगा सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करिएगा। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।